नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं सुमित चौधरी। दिल्ली में सरकार किसकी बनेगी? आम आदमी पार्टी जो लगातार इस बात के दावे कर रही है कि BJP सरकार बनाना चाहती है, और दूसरी तरफ BJP है जिसकी तरफ से अब तक पत्ते नहीं खोले गए हैं। लगातार दिल्ली में सरकार बनाने को लेकर सुगबुगाहट बढ़ती जा रही है, लेकिन स्थिति अभी तक साफ नहीं है कि दिल्ली में सरकार बनेगी तो कैसे बनेगी। आइए हम आपको वो फॉर्मूले बताते हैं कि अगर दिल्ली में चुनाव ना कराए जाएं और दिल्ली में सरकार बनाई जाए तो क्या वो फॉर्मूला हो सकता है जिससे दिल्ली में सरकार बन सकती है। दिल्ली में सरकार बनाने को लेकर अटकलें एक बार फिर से तेज हो गई हैं। जिस तरह से राजनीति पल पल बदल रही है, दिल्ली विधानसभा में BJP सबसे अधिक विधायकों के साथ सबसे बड़ी पार्टी है। सूत्रों के मुताबिक पीएम मोदी, गृह मंत्री राजनाथ सिंह, BJP अध्यक्ष अमित शाह और कैबिनेट मंत्री नितिन गडकरी इस मुद्दे पर मुलाकात करने वाले हैं और सरकार बनाने को लेकर कोई फैसला कर सकते हैं। इससे पहले दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग ने राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को चिट्ठी लिखकर कहा है कि सबसे बड़ी पार्टी को सरकार बनाने का मौका दिया जाना चाहिए। यदि एनसीटी एक्ट के तहत सदन का नेता चुना जाता है तो फॉर्मूला नंबर एक, यदि Congress सदन से बहिष्कार करती है तो सदन में Congress के जाने के बाद उनसठ सीटें होंगी और बहुमत के लिए तीस सीटें चाहिए और BJP और रामवीर शौकीन मिलकर तीस का बहुमत प्राप्त कर लेती है। फॉर्मूला नंबर दो, इसमें यदि आम आदमी पार्टी चुनाव के नाम पर वॉकआउट करती है तो सदन में चालीस सीटें बचती हैं और बहुमत के लिए इक्कीस के आंकड़े की जरूरत पड़ती है। BJP उनतीस सीटों के साथ सरकार बना सकती है। फॉर्मूला नंबर तीन, Congress यदि आपको समर्थन करती है तो सदन में सड़सठ सीटें हैं और बहुमत के लिए चौंतीस सीटों की जरूरत पड़ती है। वहीं यदि BJP शौकीन बिन्नी मिलकर इकतीस के आंकड़े तक पहुंचते हैं तो बहुमत के दूर हैं, लेकिन आप और Congress मिलकर पैंतीस के जादुई आंकड़े को पार कर देंगे। मोहित शर्मा की रिपोर्ट। तो ये तीन वो फॉर्मूले हैं जिसके तहत BJP सरकार बना सकती है। आम आदमी पार्टी लेकिन बार बार दावा कर रही है कि उन्हें चुनाव में जाना है। आज राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी से मुलाकात अरविंद केजरीवाल ने अपने विधायकों के साथ की है, लेकिन जिस तरह की खबरें हैं पूरे विधायक आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल के साथ नहीं थे। लेकिन इन सब के बीच में जो मुख्य सवाल इस वक्त है वो है कि दिल्ली में अगर सरकार बनेगी तो बनेगी कैसे। बार बार आम आदमी पार्टी की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि BJP को दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग न्योता देंगे, सरकार बनाई जाएगी BJP की तरफ से। लेकिन ये पहला मौका नहीं है जब आम आदमी पार्टी की तरफ से इस तरीके का दावा किया गया हो। बहरहाल इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ खास मेहमान मौजूद हैं, उनका परिचय आपसे कराते हैं। हमारे साथ दिनेश सिंह BJP की तरफ से हैं, जे आर शरण साहब वरिष्ठ पत्रकार मेरे साथ हैं और चिराग रावल नेता आम आदमी पार्टी मेरे साथ हैं।
चिराग साहब, बार बार आप लोग दावा करते हैं, हर बार कहते हैं BJP सत्ता में आने वाली है, BJP सरकार बनाने वाली है, आखिर सच क्या है? आप लोग बार बार ऐसा क्यों करते हैं? आप और उन तमाम चीजों को सत्यापित क्यों नहीं करते?
सर जी, BJP तो सत्ता में है, केंद्र की सत्ता में है BJP, ठीक है।
हम्म
दूसरा, आम आदमी पार्टी सत्ता में आना नहीं चाहती। आम आदमी पार्टी जो आम आदमी का हक है उसे दिलाना चाहती है।
हम्म हम्म हम्म
ईमानदारी से दिल्ली का आम आदमी जिए, ईमानदारी की राजनीति हो, ईमानदारी से हर काम हो।
हम्म हम्म नहीं चिराग, एक बात बताइए, बार बार ऐसे, पहली बार तो नहीं है अरविंद केजरीवाल इस बार दावा कर रहे हो, सत्रह अगस्त के आसपास भी आप लोगों ने दावा किया था कि आम आदमी पार्टी जो है वो BJP जो है यहाँ पर अपनी सरकार बनाने वाली है। उस वक्त भी आप लोगों के जो पूरे कयास थे वो साबित नहीं हो पाए। एक बार फिर से आप लोगों का कहना है कि नजीब जंग जो है दिल्ली के उपराज्यपाल साहब हैं, वो BJP को न्योता देने वाले हैं। अब अगर बार बार एक ही तरीके का स्टंट आप करते रहेंगे तो दिल्ली की जनता को क्या मैसेज दे रहे हैं आप? अपनी ही जो आपका आधार है उसे नहीं खो देंगे बार बार इस तरीके की चीजें करके, और BJP की तरफ से ऐसा होता ही नहीं है। आप सत्यापित कीजिए ना उन चीजों को। अगर आप इस बात का दावा करते हैं, आप अरविंद केजरीवाल पूरी दिल्ली में स्टिंग ऑपरेशन सिखा रहे थे, आप क्या आपके जो विधायक थे उन लोगों ने स्टिंग करना नहीं सीखा था? वो भी सीखते। BJP के विधायक उनके पास अगर पहुंचे थे, BJP के नेता उनके पास पहुंचे थे, उनका स्टिंग करना चाहिए था आपको। आप लोग उनका सबूत देते कि देखिए हमारे पास ये विधायक आए, ना आप नाम बताते हैं और ना आप ये बताते हैं कि कौन आया था।
सर जी, वो हर हर एक ईमानदार आदमी के पास Congress BJP का स्टिंग है, लेकिन जनता के बीच में नहीं आ पाता है, हर व्यक्ति के पास नहीं पहुंच पाता है।
हम्म कौन नहीं, आप लोग करते हैं ना, आप आम आदमी पार्टी करती है ना स्टिंग, और ज्यादातर अगर फेमस आम आदमी पार्टी के अलावा किसी के स्टिंग नहीं हुए हैं। अगर दिल्ली में उपचुनाव की बात की जाए या दिल्ली में जो चुनाव हुए थे उसके बाद से आप लोगों ने जितने स्टिंग कराए, अगर आप ही कह रहे हैं वो बाहर नहीं आ पाते हैं, क्यों नहीं आते? आम आदमी पार्टी को तो बाहर लाना है। अगर आप दिल्ली की पुलिस के स्टिंग करके बाहर ला सकते हैं या आप तमाम वो स्टिंग जो जनता को सिखा सकते हैं, फिर सवाल यह है कि वो स्टिंग बाहर आने चाहिए, जनता को पता चले कि BJP किस तरीके का खेल खेल रही है।
आम आदमी पार्टी अपना काम कर रही है सर जी, और आम आदमी पार्टी अपना काम करती रहेगी।
हम्म क्या काम है ये कि बार बार ये कह दिया जाए कि BJP सत्ता में आने वाली है, उपराज्यपाल उन्हें इनवाइट करने वाले हैं, फिर नहीं हो पाता कुछ भी।
तो BJP चुनाव कराए, BJP चुनाव कराए, चुनाव में आए, दिल्ली की जनता बता देगी कि आम आदमी पार्टी क्या कर रही है और BJP क्या कर रही है।
हम्म नहीं, वो ठीक है, चुनाव में क्या कुछ होने वाला है वो एक अलग मुद्दा है। सवाल ये है कि अगर BJP यहां पर सर सत्ता में आना चाहती है, आपको लगता है कि BJP को आमंत्रित नजीब जंग कर सकते हैं, उपराज्यपाल कर सकते हैं, किस बात का डर है? क्या जमीन खोने का डर है या ये डर है कि आम आदमी पार्टी से नेता टूट के ना चले जाएं, विधायक टूट के ना चले जाएं? वास्तविक डर क्या है?
हमें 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 ये ऐसा कोई डर नहीं है कि हमारे नेता चले जाएंगे आम आदमी पार्टी के पास कोई नेता नहीं रहेगा।
हम्म
पूरी दिल्ली आम आदमी पार्टी के नेता है, पूरी दिल्ली सीएम बनी थी, अरविंद केजरीवाल सीएम नहीं बने थे।
हम्म
तो ये हमारा ये सिस्टम नहीं है ईमानदार और वर्सेस बेईमान का हमारा जो चला आ रहा है अपना।
हम्म चलिए ठीक है, दिनेश सिंह जी, मैं आऊंगा आपके पास। जे आर सरण साहब, मैं पहले दिनेश जी और BJP और आम आदमी पार्टी दोनों की प्रतिक्रियाएं जो है लेना चाहता हूं। दिनेश जी, आखिर पेच कहां फंसा हुआ है, सत्यता क्या है?
सुमित जी
BJP सत्ता में आना चाहती है, चुनाव नहीं चाहती है, या फिर चुनाव चाहती है? आप लोग अपने पत्ते कब खोलेंगे?
सुमित जी, आप देखिए तो भारतीय जनता पार्टी दिल्ली के विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी पार्टी थी उस समय।
हम्म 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 अभी भी है, अभी भी अभी है।
अगर वो चाह नहीं, हम उस समय की बात, हम शुरुआत से बात कर रहे हैं कि उस समय हमने स्पष्ट मना किया था कि हम जोड़ तोड़ करके कोई भी सरकार बनाने के पक्ष में नहीं, वही आज भी हम कह रहे हैं।
हम्म हम्म
और जो पार्टी अभी जिसकी बात हमारे चिराग साहब कह रहे थे, इन्हीं के पास सिर्फ वो अलादीन का चिराग है जिसको लेकर पूरी दिल्ली में घूम रहे हैं।
हम्म हम्म
उस समय इनके नेता ने कहा था कि ना हम समर्थन देंगे और ना हम समर्थन लेंगे।
हम्म हम्म
पूरी दिल्ली की जनता नहीं, पूरे देश की जनता ने जाना और कैसे इन्होंने सरकार बनाई।
चलिए, वो वो बिसर गया। नहीं दिनेश दिनेश जी, हाँ।
और दूसरी बात, अभी इन्होंने एक सवाल खड़ा किया खरीद फरोख्त का, कि स्टिंग असल में इनके पास कुछ है ही नहीं है।
हाँ हाँ
झूठ की रस्सी से आप हर चीज को बांधना चाहते हैं।
हम्म
एक बार चल सकता है झूठ का काम ना, दो बार चल सकता है। अरविंद केजरीवाल जैसे आप कह रहे थे पूरी दिल्ली को आपने स्टिंग ऑपरेशन का नमूना सिखा दिया, लेकिन उनके विधायक कुछ नहीं, खुद नहीं सीख पाए।
रिपीट टेलीकास्ट है, चलिए ठीक है। हम्म नहीं ठीक है। दिनेश जी, मैं आप ही की बात को आप ही की बात को कोट कर रहा हूं, एक मिनट अपनी बात पूरी कीजिएगा, आप ही की बात को कोट कर रहा हूं।
और, और दूसरी चीज जो आप कह रहे हैं, आज भी हम कह रहे हैं
बत्तीस विधायक आप लोगों के पास थे, लेकिन उस वक्त दिल्ली में आप लोगों ने सरकार नहीं बनाई, अपना दावा पेश नहीं किया। सवाल यह है कि वो विधायक बत्तीस से घटकर उनतीस हो गए हैं। वो फॉर्मूला ना तो मीडिया को समझ में आ रहा है, ना तमाम जो राजनीतिक विश्लेषक हैं उन्हें समझ में आ रहा है कि वो ऐसा कौन सा फॉर्मूला BJP सेट करना करने वाली है जिसके तहत अभी तक ना तो आप लोग खुल के दावा कर रहे हैं कि आप लोग चुनाव में जाना जाने वाले हैं, ना इस बात का दावा किया जा रहा है कि आप लोग आ, सरकार बनाने वाले हैं। ये गणित कौन सा है, कौन सा अलजेब्रा का इक्वेशन लगने वाला है?
सुमित जी, भारतीय जनता पार्टी हर स्थिति का सामना करने को, आज चुनाव हो जाए तो भारतीय जनता पार्टी आज चुनाव के लिए तैयार है, लेकिन वही कहावत है, न सूत न कपास जुलाहों में लट्ठम लट्ठा।
हम्म हम्म हम्म
आज अभी आपके यहाँ चुनाव घोषित नहीं हुआ, आज सरकार बनाने के लिए, क्योंकि गेंद सबको पता है कि उपराज्यपाल के पाले में है, अभी उन्होंने किसी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित नहीं किया।
हम्म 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 नहीं किया, हाँ।
हाँ, आज भी हमारे नेता कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि राज्यपाल जी को पूरी पूरा अधिकार है, हमारे हो सकता है आपके साथी को भी वो आमंत्रित कर दें या Congress के साथी को भी कर दें।
हाँ। हम्म हम्म ठीक ठीक है, बिल्कुल, हम्म ठीक है, चलिए ठीक है।
तो इनके यहाँ तो एक नेता होते हैं, वो अपना निर्णय सुना देते हैं सुमित जी।
<laughs>
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के पास जिस दिन ऐसी स्थिति आएगी, जिस दिन ऐसा आमंत्रण आएगा, हमारे नेता बैठ के उस पर विचार विमर्श करेंगे।
हम्म हाँ। मैं उसी सवाल पर आ रहा हूं, बिल्कुल एक सीधा सवाल दिनेश जी, ज्यादा जलेबियां नहीं बनाते हैं यहां पर, एक सीधा सीधा सवाल करते हैं। अगर नजीब जंग की तरफ से या दिल्ली के जो उपराज्यपाल हैं उनकी तरफ से यहां पर न्योता दिया जाता है, न्योता आपको पहले मिला था, आप लोगों ने इनकार कर दिया कि जी हम नहीं बनाने वाले हैं, हमारे पास पूर्ण बहुमत नहीं है या हमारे पास इतना मैंडेट नहीं है जिससे हम सत्ता में आ जाएं। अब अगर आप लोगों को उपराज्यपाल न्योता देते हैं, मैं एक यहां पर जो सवाल पूछ रहा हूं वो ऐसा है कि अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है, एक यहां पर जो सवाल पूछा जा रहा है ये सिर्फ एक भविष्य गर्व वाला सवाल है। अगर ऐसा होता है नजीब जंग आप लोगों को आमंत्रित करते हैं तो गणित आप लोग कहां से लाने वाले हैं?
नहीं, हम कह रहे हैं कि अगर आप कह रहे हैं हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, हम कह रहे हैं अगर ऐसा होता है तो ऐसा होता है तो हमारी पार्टी के लोग बैठ के विचार विमर्श करेंगे ना।
हम्म। हम्म।
एक व्यक्ति हमारे यहाँ एक व्यक्ति की पार्टी तो है ही नहीं।
संविधान इतना उलझा नहीं है हमारा हमारा स्पष्ट संविधान है।
नहीं, मुझे बताइए सुमित जी, आप भारतीय जनता पार्टी को बहुत करीब से देख रहे हैं, हमारे यहाँ का एक नेता जाके कह नहीं सकता, इनके यहाँ केजरीवाल साहब चले जा रहे हैं, वहाँ Congress के लिए सोनिया गांधी स्वतंत्र हैं या, लेकिन हमारे यहाँ जब भी इस तरह का मामला आएगा तो आप देखिए।
हाँ। हाँ। चलिए, ठीक ठीक है, जे आर साहब।
और एक चीज आपको बता दे रहा हूं, आपके चैनल पे, आपके राष्ट्रीय चैनल पे मैं कह रहा हूं कि आज भी भारतीय जनता पार्टी जोड़ तोड़ कर खरीद फरोख्त करके सरकार बनाने पे विश्वास नहीं करती है।
हम्म। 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 हम्म।
हम खरीद फरोख्त करके अगर सरकार बनाते तो पंडित अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार एक वोट से ना चली जाती, एक वोट मैनेज किया जा सकता था।
हम्म। हम्म।
अगर हम एक वोट खरीदने के मैनेज करने के लिए नहीं खरीद सकते हैं तो आप आज जिसकी बात कर रहे हैं, आज भी भारतीय जनता पार्टी खरीद पर, हाँ स्वतः अगर लोग तैयार हैं, अभी केजरीवाल जी कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि इनके पार्टी के सारे नेता साथ नहीं गए, केजरीवाल साहब आज टीवी में देख रहे थे कि उनके पांच विधायक लापता हैं, ये लोग कहाँ जा रहे हैं?
हम्म। हाँ हाँ चल। हम्म। हाँ। चलिए ठीक है, चिराग जी से जानेंगे इसे, लेकिन मैं उससे पहले जे आर शरण साहब आपके पास आना चाहता हूँ। जो दिनेश जी हैं वो फॉर्मूला नहीं बताने वाले हैं, हालांकि वो ये कह रहे हैं कि अगर आमंत्रित किया जाता है तो हम सोचेंगे, विचार विमर्श किया जाएगा। दरअसल आप एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीति को काफी करीब से जानते हैं, हम भी वो जानना चाहेंगे वो फॉर्मूला, वो आ, सोच जो BJP के वरिष्ठ नेता अगर यहाँ पर उपराज्यपाल की तरफ से आमंत्रित किया जाता है तो कौन सा वो मंथन होने वाला है, किस टैगलाइन पर वो सोचने वाले हैं, वो समझाइए।
देखिए, ऐसा नहीं है कि BJP ने कभी जोड़ तोड़ की राजनीति की ही नहीं।
हम्म। हम्म।
ये था कि जनरल इलेक्शन आने वाला था, उसका फ़ायदा उठाना चाहिए था और इन्होंने जम के उसका फ़ायदा उठाया।
हम्म। हम्म।
और अब ये सरकार बनाएंगे, आप देखिएगा दिल्ली में, क्योंकि इनकी मजबूरी है।
हम्म। हम्म।
अब आपको मैं थोड़ा इतिहास पे ले चलूं।
हम्म।
बिहार की जो अभी बाई इलेक्शन की रिजल्ट आई है, उसके बाद जो सो कॉल्ड मोदी आंधी थी, उसकी बलून की हवा कहाँ गई भगवान मालिक।
जी। हम्म। हम्म।
और उससे अब ये लोग डर गए हैं कि अगर इलेक्शन होगा तो हमारा क्या होगा।
हम्म।
अभी तक तो इनको था कि हम इलेक्शन में लड़ेंगे, हम हमारी सरकार बन जाएगी, लेकिन उसके बाद से इन लोगों को मैं, मैं डर आ गया।
हम्म।
कोई एमएलए BJP का नहीं ऐसा है जो आज के तारीख में चाहता है कि दिल्ली में इलेक्शन हो जाए। केंद्र नेतृत्व अगर चाहता भी है तो एमएलए नहीं लड़ना चाहता। एक दूसरा, एक चीज और मैं आज सवाल आपके मन से उठाना चाहूंगा कि अगर भाजपा में, वो भी सेंट्रल में, अध्यक्ष गुजरात से हो सकते हैं और सीएम गुजरात से हो सकते हैं, तो भाजपा दिल्ली प्रदेश में अध्यक्ष और दिल्ली का सीएम पूर्वांचल के लोग क्यों नहीं हो सकते, जो 38% वो हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनका कौन? और सबसे बड़ी बात, BJP को पूर्वांचल से आधे से ज्यादा जो सीट है उनका, वो पूर्वांचल से उनको मिला है। तो क्या पूर्वांचल के लोगों को ये क्या देने वाले हैं, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है।
चलिए ठीक है, ठीक है दिनेश जी, उपचुनाव का डर लग रहा है आप लोगों को?
नहीं, संयोग से सुमित जी, संयोग से मैं पूर्वांचल से आता हूँ।
हाँ।
अभी दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष जो हैं पूर्वांचल से हैं, लेकिन इस तरह की बातें नहीं।
हाँ।
हम जो है जाति, धर्म, मजहब, क्षेत्र, ये इस राजनीति नहीं करते।
हम्म।
और जिसकी चर्चा भी आप कर रहे थे बिहार में, आप वहां पर देखिए किस तरह के समीकरण हुए और किस तरह से लोग
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये आप लोगों लोगों के वोट को वोट वोट लोगों की लोगों की डेमोक्रेसी को आप क्वेश्चन मत कीजिए।
ऐसे ऐसे लोग ऐसे ऐसे और डरने की बात नहीं है। और नहीं हम नहीं हम उसको
हम्म।
वहाँ वहाँ के लोगों ने
डेमोक्रेसी के क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
वोट डाला है।
लेकिन शरण जी
हम्म।
जी।
आप जो सवाल आप भाजपा के विधायकों पर उठा रहे हैं
जी।
हम्म।
जरा आप दूसरे पार्टी के विधायकों से जरा आप जाके पूछिए आप Congress के विधायक से पूछिए आप पार्टी के विधायक से पूछिए वो अपने अंतरात्मा पे हाथ धर के बताएँ कि वो चुनाव चाह रहे हैं क्या?
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं नहीं नहीं,
आप नहीं आप
उत्तर प्रदेश और मध्य
एक सेकंड, एक
सिर्फ़ आप सिर्फ़
प्रदेश की जनता से पूछे
नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड।
भारतीय जनता पार्टी की नहीं शरण जी शरण जी आज मैं सिर्फ़ भारतीय जनता पार्टी की बात मत करिए।
खरीद फरोख्त होती है, भाजपा खरीद फरोख्त करती है या नहीं करती है?
हाँ।
आप एक निष्पक्ष पत्रकार हैं कोई भी आदमी जो भी जीता हुआ हो मैं निष्पक्ष बात यहाँ कर रहा हूँ जो भी जीता हुआ सांसद होता है जो विधायक होता है कई कारण होते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसको लगता है कि हो सकता है कि अगली बार मुझको टिकट मिलेगी ना। हो सकता है मुझे टिकट मिले मैं जीतूँगी ना। ये हकीकत है। आप इसको इंकार नहीं कर सकते हैं। आप ये कहिए कि नहीं भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता कोई भी कार्यकर्ता आज चुनाव लड़ने के लिए तैयार है और जिस तरह की सरकार केंद्र में चल रही है आप निश्चित समझिए आज अगर
हम्म। हम्म। नहीं दिनेश जी सवाल ये है नहीं दिनेश जी
नहीं,
चुनाव
सवाल ये है
सुमित सुमित
हो तो जो सीटें दो कम रह गई थी
आम आदमी नहीं जी
सुमित सुमित एक डायरेक्ट क्वेश्चन।
वो हम पाँच सीटों से ज़्यादा आएँगे बहुमत की सरकार आएगी।
जी।
सुमित एक डायरेक्ट क्वेश्चन मेरा है दिनेश जी के लिए।
हाँ।
केवल ये बता दें ये जनता को आज यहाँ से कि दिल्ली में भाजपा सरकार बना रही है हाँ या ना में बस।
हम्म।
नहीं ये कैसे आप कर सकते हैं? हम बताइए बिना आमंत्रण के आप सरकार बना लेंगे? मुझे एक चीज़ बता दीजिए।
हम्म।
हाँ नहीं नहीं आमंत्रण नहीं नहीं आम, नहीं आमंत्रण नहीं नहीं आमंत्रण मिलेगी।
शरण जी अजीब बात आप पढ़े लिखे हैं आप वरिष्ठ पत्रकार हैं आपको आपको कहा जा रहा है आपको टिकट ना मिले
अरे नहीं नहीं
हाँ।
और आप कहिए कि हम चुनाव लड़के
अरे यार कम ऑन
ठीक है
जीत जाएँगे।
नहीं नहीं मैंने क्या सवाल किया आपने क्या जवाब
ठीक है।
आप यही कह रहे हैं सरकार बनाने जा रहे हैं कि नहीं?
दिया? हाँ।
हम कह रहे हैं कि जो चीज़ें भविष्य में है हम
यस नो में तो उत्तर
अरे यस नो में
भविष्यवक्ता नहीं है।
यस नो में तो उत्तर दो।
उत्तर देने हद
नहीं
नहीं कैसे
है।
ठीक है।
ये उत्तर
अजीब बात कर रहे हैं आप।
नहीं दिनेश जी दिनेश
देंगे नहीं दिल्ली
नहीं ये ये
जी ठीक।
की जनता
ये देश को गुमराह करके ये
नहीं आप
दिल्ली की जनता दिल्ली
देश को गुमराह कर रहे हैं तो
ऐसा है
की जनता को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे।
दिल्ली में भी पब्लिक को गुमराह मत कीजिए।
चिराग जी आपने हम नहीं गुमराह किए हैं।
हम्म। हम्म।
आपने आपके नेता ने
नहीं भाजपा ने बहुत गुमराह किया है लोगों को।
हम
आपके नेता ने अभी आप कह रहे थे कि दिल्ली की सारी जनता जो है आपके कार्यकर्ता आप कह रहे थे ना आम जनता है।
हाँ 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 ऐसा ही है।
सिर्फ़ किसको छोड़ के? सिर्फ़ भारतीय जनता पार्टी के कुछ विधायकों को छोड़ दीजिए ना उनको आपने छोड़ दिया आप नहीं वो आम नहीं है।
नहीं वो सवाल नहीं है।
आप कह रहे हैं दिल्ली के सारे लोग जो हैं आम हैं और इनके अरविंद केजरीवाल जो करोड़ों के संपत्ति के ठेकेदार हैं वो आम नहीं वो खास नहीं इनको आम नहीं
हाँ बिल्कुल ठीक है। हम्म हम्म।
नहीं नहीं तो नहीं
भ्रष्टाचारी बेईमान आम
और सुनिए
तो
आदमी कैसे हो सकता है?
और जित और जित
अमित शाह क्या है? नहीं नहीं तो अमित शाह क्या है?
भ्रष्टाचारी और बेईमान आम
और जितनी चर्चा
तो आ, आप
आदमी कैसे हो सकता है
आप कर रहे थे
आपके कर्नाटका के लीडर
ये बताइए हमें।
सुनिए
नहीं ठीक है।
क्या है वो
आम
शरण जी शरण जी जरा
बताइए ना। नहीं आप अपनी जो शीशे के
आम आदमी पार्टी के
एक एक करके।
मैं बता
घर में रहते हैं उस पर
आम आदमी पार्टी के
शरण जी
पत्थर नहीं फेंकते।
स्टंट को दिल्ली की जनता जानती है और भाजपा के स्टंट को।
शरण जी आप जरा हमको लगता है तो आप पार्टी की तरफ़ के आप
पंद्रह साल
नहीं नहीं
समझ लीजिए।
से
नहीं
पार्टी के तरफ़ से नहीं मैं जो
पंद्रह
नहीं नहीं
सच्चाई है वो बता रहा हूँ।
साल से भारतीय जनता पार्टी कहाँ थी?
नहीं सच्चाई नहीं जिस तरह के आप
हाँ।
भारतीय जनता पार्टी पंद्रह साल से कहाँ थी?
सवाल खड़ा कर रहे हैं आपको अधिकार है आप खड़ा कीजिए।
जी है।
शीला
चलिए ठीक है।
हम
दीक्षित की जी के
क्यों
कह रहे हैं आपका
सामने
नहीं है?
दिनेश
कभी कोई
अभी आपका
जी एक मिनट एक मिनट।
कोई बड़ा कैंडिडेट क्यों नहीं
समय आता
जे आर
उतारा?
आपको नतीजे में उत्तर दूँगा।
शीला दीक्षित जी के सामने कभी कोई
साहब एक मिनट। दिनेश जी एक मिनट।
अरे भैया आप पार्टी आप कहे थे कि हम आ जाएँगे सत्ता में शीला दीक्षित को अंदर कर देंगे।
बोलिए चिराग।
हमने कार्रवाई
चलिए ठीक है।
अजीब बात कर रहे हैं आपने।
की, हमने
हाँ।
नहीं नहीं आप
आपके नेता
कार्रवाई की।
काला धन ला रहे थे कहाँ है काला धन?
आपके नेता आ रहा है
एफआईआर की अरविंद
कहाँ है?
चिंतित मत चिंतित मत रहिए।
अरविंद जी ने एफआईआर की,
ठीक है वो
टमाटर प्याज आलू तो
अरविंद जी ने।
सुनिए एक मिनट
थाली से गायब हो गया और काला धन
अगर आप पत्रकार आप
एक एक करके।
लाएँगे ये लोग
काला धन सौ दिन में
शरण जी
को बेवकूफ़ बनाते हैं।
लाने वाले थे मोदी जी, कहाँ गए?
शरण जी आप जैसे पत्रकार को मैं चुनौती दे रहा हूँ आप तीन साल
रामदेव, बाबा रामदेव
जी अरे टमाटर प्याज
आज सुनिए
बाबा रामदेव
तो दाम नहीं कर पाए आप क्या काला धन
सुमित जी।
काला धन सौ
लाएँगे?
सुमित जी एक मिनट रुकिए, मैं आपको चुनौती
दिन में लिवा के लाने वाले थे मोदी जी के
ठीक है
दे रहा हूँ, आपकी पत्रकारिता को
साथ। कहाँ गए मोदी जी?
ठीक है दिनेश जी, जय आनंद साहब, ठीक है ठीक है।
चुनौती दे रहा हूँ कि आप तीन साल का सुनिए, आप तीन साल के अपने रिसर्च टीम से कहिए सुमित जी, आप तीन साल का रिकॉर्ड निकलवाइए आज की इस महँगाई, इस महीने में महँगाई का क्या रेशियो था।
हाँ। हाँ।
आज मैं कह रहा हूँ अगर तीन नहीं, एक पहले एक मिनट रुकिए,
वाह, नहीं आप इलेक्शन किस चीज पे जीते थे?
मोदी
इलेक्शन का आपका
आप
जी बताएँगे ना।
मैनिफेस्टो क्या था?
सुनेंगे?
आप करप्शन और महँगाई पे इलेक्शन
अरे
ठीक है,
लड़े थे।
अरे शरण जी, आप
अगर
वापस नहीं,
आपकी
नहीं कम कर पाए,
महँगाई
शरण में मत जाइए, जरा
नहीं
महँगाई पे अलग दिन डिबेट
सुनिए।
नहीं क्यों नहीं जाए?
करेंगे।
नहीं आपकी
ठीक है ठीक है, नहीं,
मैं जो सच्चाई है, मैं कॉमन मैन,
शरण, आप चले जाइए
ठीक है
मैं
अरविंद
आपकी शरण में,
कॉमन मैन का आदमी बात
जी ने उनचास
ठीक है,
कर रहा हूं,
दिन में
आप कॉमन मैन के आदमी नहीं हैं।
मैं भाजपा की बात नहीं कर रहा हूं, मैं
हम
बिल्कुल
Congress की बात नहीं कर रहा हूं।
कहाँ कह रहे हैं कि आप, मैं कहाँ कह रहा हूँ आप भाजपा की बात करिए, आपको भाजपा की बात
नहीं, भाजपा और Congress दोनों दलाल हैं।
ठीक है,
करने की जरूरत भी नहीं
नहीं,
एक मिनट एक मिनट
है, भाजपा की
इस देश को बेच खाए हैं आप दोनों
दिनेश जी, जे आर साहब,
बात करने के लिए
ने,
ठीक है, महँगाई का मसला नहीं है,
मैं हूं।
दोनों नेशनल पार्टियों ने इस देश को बेच खाया है।
हम हम वापस अपने मुद्दे पर आ जाते जे आर साहब, जे आर साहब मुद्दे पर वापस आते हैं।
अरे आप धैर्य रखिए और जो काल, जो काले धन की बात कर रहे हैं ना, उन लोगों के बुरे दिन आने वाले हैं, चिंतित मत रहिए।
हमें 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 आम आदमी पार्टी, BJP और Congress की बात करनी है, लेकिन दिल्ली विधानसभा चुनाव पर वापस आ जाते हैं। महँगाई का मुद्दा जाहिर है, उस पर बात होनी चाहिए, अलग दिन उस पर डिबेट रखेंगे और जरूर BJP से सवाल जरूर किया जाएगा कि कितनी महँगाई।
नहीं, और शरण जी को भी उस दिन बुलाइएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, जे आर साहब को भी आमंत्रित किया जाएगा।
जरूर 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 बैठूंगा, चिंता मत कीजिए।
लेकिन चिराग, एक बात बताइए, आप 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 लोगों की पार्टी की तरफ से बार बार जो दावे किए जाते हैं कि BJP सत्ता में आने वाली है और BJP को जो है चुन अब मुख्यमंत्री जो होगा BJP का होगा, वास्तविक डर कहां पर है? क्या इस बात का डर है कि अगर BJP अपना दावा पेश करती है तो आप लोगों के लोग खिसक कर वहां पहुंच जाएंगे, आप लोग बेरोजगार हो जाएंगे, या आप लोगों के पास जो मैंडेट है वो अगले चुनाव में आपको नहीं मिलने वाला है?
सर जी
इस लीप ईयर के बीच में या जो लूप आने वाला है, इसमें आपका आपकी जो बुनियाद है वो खिसक जाएगी, इस बात का डर है?
ऐसा ऐसा कोई डर नहीं है आम आदमी पार्टी को।
आप लोग बार बार ये सवाल पूछते हैं BJP, नहीं, एक मिनट, आप लोग बार बार BJP से ये सवाल पूछते हैं कि वो नहीं, आप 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 हर बार ये दावा करते हैं कि BJP के नेता हमारे पास आए थे, वो इस तरीके से दावा कर रहे हैं, खुद कुमार विश्वास ने तक ये दावा कर दिया था कि मुझे मुख्यमंत्री तक प्रोजेक्ट करने वाले थे।
ऐसा जो सत्यता है आम आदमी पार्टी उसका खुलासा करती है।
सवाल यह है कि आप लोग अगर नहीं बताना चाहते हैं तो आप BJP को अपना दावा पेश करने दीजिए। आपकी पार्टी से जो लोग जाते हैं या BJP जिन्हें जिनका होस्ट ट्रेडिंग करती है, उनका नाम तो खुद सामने आ जाएगा। आप लोग इस पक्ष को भी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है।
सुमित जी, एक इसी सवाल में एक
आम
चिराग
सवाल
आम आदमी पार्टी,
साहब, हम्म हम्म
आपके सवाल में जोड़ दूं, ऐसा होने मान लीजिए,
आम आदमी पार्टी केंद्र में नहीं है, आम आदमी पार्टी केंद्र में सरकार नहीं है और BJP की केंद्र में सरकार है।
हम्म हम्म हाँ।
उत्तर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में खरीद फरोख्त कर लेते हैं तो दिल्ली में भी खरीद फरोख्त करके सरकार बना लेते।
हाँ देखिए, अच्छा नाम बता दीजिए,
पिछली
अरे मध्य प्रदेश
सुनिए सुनिए,
बार ये सरकार
में खरीद फरोख्त की जरूरत नहीं है, अपना थोड़ा सा ज्ञान बढ़ाइए।
इतने दावे, इतने सुनिए, एक मिनट दिनेश जी, ठीक है, हाँ हाँ
मत सुनिए सुमित जी, मैं आपके सवाल में एक सवाल जोड़ रहा हूं। आपने जो कहा कि मान लीजिए, एक मिनट के लिए मैं भी मान लेता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित कर लिया गया, आप कह रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि हमारे आम पार्टी का कोई नेता या कोई विधायक टूटने को तैयार नहीं है, कोई जाएगा ही नहीं।
हम्म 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 हम्म
तो भैया जब नहीं जाएगा सुमित जी तो फिर आपको तकलीफ क्यों है?
हम्म
जब वो कहीं नहीं जा रहा है किसी के साथ, वो बिकने के लिए तैयार नहीं है, तो न कोई खरीद रहा है, तो फिर चिंता किस बात की है?
बिल्कुल चिराग, अगर कोई टूट कर गया ही नहीं आम आदमी पार्टी से, जी हम्म
अरे सुमित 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 सुमित, सत्ताईस एमएलए हैं आम आदमी पार्टी के पास, और अगर आम आदमी पार्टी को टूटना है according to anti defection law that is prevalent today in India, टू थर्ड लोग जाना चाहिए, यानी कि 20 एमएलए आम आदमी पार्टी को छोड़ के जाना चाहिए, विच इज नॉट पॉसिबल.
हम्म अट्ठारह होना चाहिए, बिल्कुल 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 जानी चाहिए, हाँ
और BJP अगर ख्वाब देख रही है तो it is day dreaming, nothing
हम्म नहीं
ये ये ये
else.
नहीं,
फिर दिनेश, नहीं नहीं
ख्वाब कभी पूरे
मैं कह रहा हूं
जे आर
होने वाले नहीं
यही क्या
एक मिनट एक मिनट दिनेश
है।
मैं कह रहा हूँ,
ये सपने कभी
जी, सवाल फिर सवाल फिर आम आदमी पार्टी के लिए भी है ना।
नहीं मैं यही कह रहा हूँ कि विधानसभा का अध्यक्ष आप
ये सपने कभी
जे आर साहब, ठीक
पार्टी का है
पूरे होने वाले नहीं है
है ठीक है ठीक
जी।
मोदी जी के।
है, जे आर साहब, मैं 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 इसमें थोड़ा सा और जोड़ना चाहता हूं, स्पष्टीकरण थोड़ा और कीजिए। यहां पर जो 18 या 20 विधायकों की जो बात हो रही है, अगर आम आदमी पार्टी के अंदर कोई टूट नहीं होती है, BJP पर बार बार होस्ट ट्रेडिंग का आरोप लगाया जा रहा है, तो अब मौका दीजिए। अगर वो ऐसा करते हैं, अगर ऐसा आम आदमी पार्टी की अगर BJP ऐसा करती है तो खुद में खुद नाम सामने आ जाएंगे, वो भी मौका नहीं दिया जा रहा है। तो आम आदमी पार्टी के जहन में क्या चल रहा है?
सुमित, नहीं नहीं, Sumit Sumit Sumit, at time of general election Delhi में ये था कि भाजपा इलेक्शन करवाएगी और इनके मन में इसीलिए इन लोगों ने जब बत्तीस थे तब सरकार नहीं बनाए और आज उनतीस पे सरकार बनाने को क्यों तैयार है, इसीलिए उस समय इनको मन में था ये था, एक मिनट मुझे कंप्लीट कर लेने दीजिए।
अपनी अपनी जमीन बचाने की कोशिश। ji हम्म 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 बिल्कुल ये हाँ हाँ
उस समय इनके मन में था कि जो आंधी चली है उस आंधी में हम दिल्ली को भी बहा लेंगे, हमारा सरकार बन जाएगा।
हम्म हम्म
लेकिन इनसे जब महंगाई नहीं रुकी, जब लोगों के थाली से आलू प्याज और टमाटर गायब होने लगे, तो इनको लगा कि अरे हाय तौबा मेरी तो वो भी चली जाएगी जो है वो भी, तो अब चलो किसी तरह जोड़ तोड़ की यहाँ कुर्सी कम से कम बचा लें।
हम्म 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 हम्म
तो इस कुर्सी बचाने के चक्कर में ये लगे हैं, ना कि यहाँ की कोई रूल करने के लिए और किसी काम के लिए।
हम्म ठीक है ठीक है, नहीं नहीं सुनिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट जी हाँ
सुमित जी बात नहीं, सुमित जी अभी देखिए देश में ऐसे मानसिकता नहीं परिवर्तित हो जाएगी।
हाँ
Congress इसी तरह से जो मोदी जी ने कहा था Congress मुक्त Bharat, अभी इस तरह शरण जी जैसे लोगों की मानसिकता है कि जिनको आज भी नहीं मोदी जी का प्रयास या इस सरकार का प्रयास इनको दिखाई नहीं दे रहा।
हम्म
एक मिनट, अब एक मिनट जरा
अरे मुझे अगर भूख मरते भूखे मरता हूं तो धिक्कार है ऐसी सरकार को जो मुझे खाना नहीं दे सकती।
बस हो
मुझे मेरे थाली में अगर चावल और दाल और गेहूं और आटा और आलू और प्याज नहीं है तो धिक्कार है ऐसी पॉलिसी को।
बस हो गया, अब शांत रहिए, सुन लीजिए। मैं ये कह रहा हूं, कभी यही कह रहा हूं कि पैंसठ साल के उस कुशासन से मुक्ति के लिए आप चाह रहे, अब फिर बीच में बोल रहे हैं, आज बोल लीजिए,
नहीं तो आप ही तो सौ साल कह रहे थे, नहीं दूसरे को आप 49, दूसरे को आप 49 डेज पे क्वेश्चन करते हैं,
बस हो गया।
चलिए चलिए एक एक करके,
अब
आपको लोग सौ दिन पे
बिल्कुल
अब आप सुन लीजिए अपना जवाब,
क्वेश्चन नहीं कर रहे।
ठीक है ठीक है ठीक है, जे आर साहब एक एक करके सुन लेते हैं।
जरा धैर्य रखिए, बीच में बोलने का मतलब अच्छा बोलना नहीं है।
नहीं
मैं ये कह रहा हूं आपने पैंसठ साल के कोढ़ को आप चाह रहे हैं तो सौ दिन में धुल जाए।
चलिए ठीक है, दिनेश जी बोलिए। हाँ
मैं तो आपको चुनौती दिया हूं, आप निकाल के लाइएगा अपना जाके कि तीन पिछले तीन सालों का मैं आपको चुनौती दे रहा हूं, इस महीने का आप रेट निकाल के
तो मोदी जी को
क्यों नहीं,
लाइएगा और
बताना चाहिए था ना,
कंपैरेटिवली
डिस्कस कर लीजिए।
मोदी जी को
नहीं ठीक है
कंपैरेटिव नहीं,
महंगाई महंगाई
ठीक है वापस,
बताना चाहिए था, रामदेव बाबा को बताना
और मैं स्वीकार कर रहा हूं,
ठीक है
चाहिए था कि सौ दिन में काला धन नहीं वापस आ
मैं Congress की तरह और आप पार्टी की तरह नहीं कह रहा
नहीं ठीक है
सकता,
हूं, मैं स्वीकार कर रहा हूं महंगाई
ठीक है,
नहीं नहीं, यानी कि
है, मैं आप
सौ दिन में नहीं हो सकता।
BJP को भी पैंसठ साल
स्वीकार, मैं
लेकिन
दिया जाए देश लूटने के लिए।
मैं नो मैं स्वीकार कर रहा हूं कि महंगाई है, मैं कहां कह रहा हूं नहीं है, उस पर सरकार प्रयास कर रही है। मैं तो ये नहीं कह रहा था कि सौ दिन में महंगाई दूर हो जाएगी, और ईमानदारी से प्रयास हो रहा है। शरण जी,
नहीं ठीक है
पैंसठ
इसलिए थोड़ा सा धैर्य
ठीक है वापस
साल चाहिए इन्हें देश लूटने के लिए।
रखिए, थोड़ा सा आप धैर्य रखिए।
नहीं
और आपके जो हमारे नेता ईमानदारी का ढोंग रच रहे थे, सारे नेता आपके एक एक कचके जितने
हम्म
एक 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 विधायक आम आदमी है, एक एक व्यक्ति आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता आम आदमी है।
आम सारे एक्सपोज हो गए थे, सारे एक्सपोज हो गए थे आपके उनचास दिन में सारे लोग, सारे लोग एक्सपोज हो गए थे।
नहीं नहीं वो वो नहीं
BJP Congress
चिंतित मत रहिए, वो
नहीं नहीं, एक सेकेंड
वाले
विषय छोड़ दीजिए।
चिराग जी, चिराग जी एक सेकेंड, नहीं नहीं चिराग जी, चिराग जी एक सेकेंड।
पहले से मलाई खाते हैं और मलाई खा रहे हैं, अब भी मलाई खा रहे हैं।
हम्म
जिस दिन जिस दिन नहीं नहीं जिस दिन अरविंद केजरीवाल ने रिजाइन किया था
मलाई खाने की आदत आपकी है,
हम्म
उस दिन दिल्ली की जनता ने देखा टेलीविजन सेट्स पे कि Congress और BJP कैसे ये मानते हैं कि इनकी बपौती है केवल कि ये दोनों पार्टी रूल करें, बाकी कोई ना रूल करे इस देश में।
हम्म
अगर ये चाहते तो यही मैं यही कह रहा हूं, सोच की बात है ना। अगर भारतीय जनता पार्टी
नहीं जे आर साहब
चालीस
चाहती तो आपको
ठीक है, मेरे एक सवाल का जवाब
विधानसभा
मौका ही ना
दीजिए।
में
ठीक है ठीक है, हम अपने ही
देती, वो खुद कहती कि हम सरकार बनाएंगे। जी बात कर रहे हैं आप।
नहीं उस समय तो आपको इमेज बनाना
सवाल ना रखें, जो जनता के
नहीं,
था ना,
जहन में वो सवाल है।
आपके
उस समय
विधानसभा में
आप
इमेज बनाना था।
दिल्ली
ठीक है
आप जरा
विधानसभा में
ठीक है,
शरण जी अपने चश्मे को जरा बदलिए।
चालीस चालीस टकराते हैं ये
चलिए ठीक है,
अरे चश्मे को मैं बदला
Congress
चश्मा का जरा
हूँ।
BJP
ठीक
पावर ठीक करिए
वाले
नहीं
है जे आर साहब,
ना।
नहीं, एकदम ठीक
डिबेट पे
आप आपका
है मेरा चश्मा,
बताते हैं हम अलग हैं।
एंगल गलत है, आपका
ठीक है, ठीक है,
एकदम सही है मेरा एंगल।
दृष्टिकोण गलत है, आपकी मानसिकता गलत है, उसमें
आपकी मानसिकता
चलिए ठीक है,
परिवर्तन लाइए
दिल्ली
गलत हो सकती है,
ना।
नहीं
विधानसभा
मेरी मानसिकता को आप
और वो
में 40
नहीं,
सवाल नहीं कर सकते।
40 40 के लाभ
सारे देश की
व्यक्तिगत टिप्पणियों पे नहीं जाते,
दिए लोग।
मानसिकता बदल रही है, आपकी भी
ठीक है, ठीक है,
नहीं,
बदलेगी, चिंतित मत रहिए
फिर
हाँ बदल रही है, चिंता मत कीजिए।
हाँ
आप भी
चलिए ठीक है, ठीक है,
हाँ
आंधी गई,
ठीक है, मैं मैं वापस अपने सवाल पर आता हूं।
निश्चित निश्चित रहिए।
जे आर साहब, जे आर साहब,
आंधी गई,
अभी है, अभी तूफान
ठीक है,
हाँ
है, चिंतित मत रहिए।
ठीक है, जे आर साहब, मेरे सवाल का एक, एक का जवाब दीजिए प्लीज।
जी
तूफान नुकसान ही करेगा।
जन, हमें हमें जनता के जनता के जहन में जो सवाल है उनके बारे में भी सोचना है, अपने अपने सवाल ना रखें।
नुकसान आप जैसी पार्टी को होगा, हवा नहीं पता नहीं चलेगा।
मेरा एक सवाल है जे आर साहब आपसे, अगर यहां पर BJP, मैं वापस अपने सवाल पे आ रहा हूं जो मैंने अभी कुछ देर पहले सवाल पूछा था, BJP के अंदर डर है, BJP जनता के बीच इसलिए नहीं जाना चाहती, क्यों?
जी,
क्योंकि मैंडेट नहीं मिलेगा और BJP हार सकती है। अपने वो तमाम मुद्दे जो लोकसभा में रखे थे वो पूरे करने में नाकामयाब रही है। मैं एक मिनट इस सवाल को मान लेता हूं जे आर साहब, लेकिन आम आदमी पार्टी के जहन में क्या है? आम आदमी पार्टी क्या BJP को मौका नहीं देना चाहती है? वो मौका देने का ना देने का कारण क्या है जे आर साहब?
ए, एक सेकंड, मुझे चिराग कंप्लीट कर लिए।
हम्म, जी जी,
जब बत्तीस सीट थी तब तो आप मैदान छोड़ के पूछ अपना पता नहीं कहां छिपा के भागे वहां से कि मुझे सरकार नहीं बनानी है।
हाँ, ठीक है, हाँ, ठीक है,
आप जब तीन विधायक आपके पास कम है, उनतीस हैं, तब तो आप दौड़ के अरे मुझे सरकार बना, क्योंकि आपको पता है कि अब मैं इलेक्शन जीत नहीं सकता, तो भैया जो भी है उसमें तोड़ फोड़ मोड़ के बना लो, कम से कम पांच साल कुर्सी तो बची रहेगी, उसका देखा जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म, नहीं नहीं, ज, ज, दर
मैं बोलूं, असल में शरण साहब को कभी कभी ये लगता है कि जैसे भविष्यवक्ता बन गए हों कि आप जीत नहीं सकता हूं। अब ये बात है राजनीति में शरण जी एक चीज आप जान लीजिए, सुना शरण जी एक मिनट,
नहीं नहीं, जिस जनता के साथ आपने धोखा किया
पूरी
शरण जी जब आप बोलते हैं,
है, जिस महंगाई,
दिल्ली की जनता को Congress BJP वाले चाहते
शरण जी कहिए, मैं भी आपके बीच में बोला करता हूं, सुनिए
नहीं नहीं,
हैं कि दिल्ली की जनता को मौका ना मिले।
चिराग जी,
उनचास दिन में पूरी दिल्ली की जनता का
चिराग जी आपके आपसे मैं
हाँ
मौका खत्म हो गया।
आपसे तेज बोल सकता हूं, आपके बीच में बोल सकता हूं।
दिल्ली के
हम डिबेट का तरीका, जब मैं बोल रहा हूं तो आप थोड़ा धैर्य रखिए, आप बोलते हैं तो चुप रहते हैं, शांत रहिए।
नहीं वो तो
मैं ये कह रहा हूं, अरे भैया बोलिए ना, क्या मैं विलायत के पक्ष में बोल रहा हूं?
दिल्ली के पक्ष में भी तो बोलना चाहिए ना कुछ।
मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जिस तरह की बात राजनीति में दो और दो हमेशा चार नहीं होते हैं, इसको आप मान लीजिए, शरण जी आप भी जानते होंगे, हमेशा दो और दो जो है चार नहीं होते, दो और दो बाईस भी होते हैं। जितनी संख्या उस समय थी उतनी आज भी है। वो तीन जो विधायक कम हुए हैं वो सांसद बने हैं, रही बात। और दूसरी चीज, भारतीय जनता पार्टी कोई पहली बार आप पार्टी की तरफ दूसरी बार चुनाव लड़ने नहीं जा रही है। आप कह रहे हैं कि डर है, एक राज्य में अगर सरकार नहीं बनी तो लग रहा है कि पता नहीं क्या हो जाएगा। ये डर अगर किसी को है ना तो इकलौती आप पार्टी को हो और Congress पार्टी को, जो एक्सपोज हो गई है। आप और Congress पार्टी कोई अलग पार्टी थोड़ी है कि आप दूसरी है Congress दूसरी है।
हाँ।
चलिए चिराग, अब
आ, आप पार्टी इन्होंने
सुमित सुमित सुमित
ठीक जी,
ये जब
एक सेकंड,
ठीक, हाँ
लड़ने का
आ, आम आदमी
सुमित
फैसला लिए
पार्टी
एक सेकंड, चिराग
हाँ
इकलौती आम आदमी पार्टी को डर इसलिए
चिराग एक सेकंड,
जी,
नहीं, जब आप लड़, जब
है कि Congress BJP कहीं भाग ना जाए।
ठीक,
केजरीवाल
नहीं नहीं चिराग
हाँ
फैसला लड़ने का लिए तो
चिराग चिराग एक सेकंड,
हाँ
सोनिया ने उनको कहा जाके बनारस से लड़ो मोदी के खिलाफ।
नहीं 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 आ, सुमित एक चीज मैं यहां बोलना चाह रहा हूं।
हाँ। हाँ,
भाजपा दिल्ली में जब से चीफ मिनिस्टर बना, पहली बार मदन लाल खुराना बने, पांच साल वो भी नहीं चला पाए, साहिब सिंह वर्मा बीच में घुस गए, वो बेचारे चले गए, तो सुषमा स्वराज जी आके बैठ गई।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद इनको दिल्ली के लोगों ने कुर्सी देखने भी झांकने भी नहीं दिया।
हम्म
पंद्रह साल तक शीला जी जैसी भी चलाई, जो भी की अपना चलाई।
हम्म
उसके बाद आम आदमी पार्टी को मिला।
हम्म
अब इनको लग रहा है कि भैया हम तो इतने दिन बाहर थे, कम से कम अब तो चिपक जाए इससे।
हम्म हम्म
सरन जी, दिल्ली की जनता ने जो जिसकी आप बात कर रहे थे ना, दिल्ली की जनता ने फिर भी जो अपना मैंडेट दिया था ना, वो मुझे लगता है कि अगर आपको याद हो तो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में दिया था।
जी। जी। हाँ।
एक
तो आप सरकार क्यों
पंद्रह साल बाद दिया
मिनट, मैं पहले
नहीं बनाए?
था वो।
आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, धैर्य रखिए, जनता का काम नहीं होता है, लेकिन मैं आपसे बार बार आज भी वही कह रहा हूं ना, इतनी ईमानदारी है भारतीय जनता पार्टी के साथ। आज भी मैं कह रहा हूं कि जिस तरह आप पार्टी के नेता ने बच्चों की कसम खाई थी, आपको याद हो तो किसने कहा था कि आप बच्चों की कसम खाइए ना समर्थन लेंगे ना देंगे? और Congress के पार्टी के लोगों ने भी कहा।
चलिए चलिए ठीक है ठीक है बिल्कुल चलिए ठीक है, लेकिन सवाल वही है, अभी तक अभी तक जन बिल्कुल मैं मैं दोनों पार्टियों की तरफ से इस वक्त यह कहना चाहूंगा, आम आदमी पार्टी और BJP की तरफ से, कि सवाल वहीं का वहीं है कि आखिर अगर दिल्ली में सरकार बनेगी तो कैसे बनेगी, और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी जो लगातार ये दावा कर रही है कि चुनाव होने चाहिए, तो आज अरविंद केजरीवाल के साथ तमाम विधायक जो आम आदमी पार्टी के थे वो क्यों मौजूद नहीं थे?
मैं तो आज भी कह रहा हूं, चैनल पे कह रहा हूं कि हम खरीद फरोख्त करके सरकार बनाने के पक्ष में नहीं, आज चुनाव हो जाए, अभी हो जाए, अजीब बात कर रहे हैं।
और साथ ही साथ सवाल यह भी बनता है कि क्या दिल्ली की जनता पर एक बार फिर से चुनाव का बोझ डालना सही है? एक ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौटते हैं। तो आम आदमी पार्टी या BJP, और साथ ही साथ क्या आम दिल्ली की जो जनता है वो एक बार फिर से दिल्ली के विधानसभा चुनाव को फेस करने वाली है, सवाल यही बनता है। और साथ ही साथ BJP क्या वास्तव में चुनाव चाहती है या फिर जोड़ तोड़ करके एक बार फिर से BJP सरकार दिल्ली में बनाने वाली है, यही सबसे बड़ा सवाल इस वक्त है। लेकिन चिराग, आपसे आपके पास आना चाहता हूं। आप बार बार यह दावा कर रहे हैं कि BJP जोड़ तोड़ की राजनीति करने वाली है, हॉर्स ट्रेडिंग होने वाली है, आप इसलिए मौका नहीं देना चाहते हैं। नाम आप लोग उजागर करते नहीं हैं, नाम आप लोग बताते नहीं हैं, आप कहते हैं कि आम आदमी पार्टी से टूट होने वाली नहीं है, तो जाने दीजिए, आपकी टूट होगी नहीं। Congress से अगर आके इधर Congress एक तरफ दावा कर रही है कि उससे भी टूट नहीं होने वाली, तो जो दावा पेश किया जाएगा वो कहां से किया जाएगा? और अगर टूट होती है आम आदमी पार्टी से भी या Congress की तरफ से, तब आप लोग खुल के कह सकते हैं ना कि देखिए हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, वहां तक मौका आप क्यों नहीं देना चाहते?
दिल्ली के जो लोकसभा चुनाव में दिल्ली वालों से जो थोड़ी सी गलती हो गई थी, उसको अगली बार इस चुनाव में ना करें, उन लोगों के लिए ये सूचना देने के लिए, बाकी और कुछ नहीं है, उन्हें बताने के लिए जो जनता के बीच में नहीं पहुंच पाती है बातें, वो अरविंद जी कर रहे हैं।
हम्म हम्म
हर व्यक्ति तक पहुंचे हर बात। आम आदमी का तो यही सिस्टम है कि एक एक व्यक्ति तक पहुंचे, Congress BJP की तरह नहीं कि एक कम बंद कमरे में फैसला हो जाए और बाहर आके खुल जाए उठते।
नहीं, एक मिनट चिराग, मौका दीजिए ना, आप मौका दीजिए, BJP को करने दीजिए जो कर रही है। आप लोगों का काम क्या है इस वक्त? आप लोग शांति से बैठिए, देखिए BJP को क्या कर रही है, हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, खरीद फरोख्त हो रही है, उसके बाद सामने आ जाइए।
पार्टी अगर ऐसे बैठे, अगर ऐसे बैठे देखना होता तो आंदोलन ही करते रहते, फिर पार्टी क्यों बनाई?
लगातार आप इस बात का दावा जरूर करते हैं कि खरीद फरोख्त हो रही है, खरीद फरोख्त हो रही है, लेकिन नाम कुछ भी सामने नहीं आता, रिजल्ट क्या है?
अब इन्हें बताना, सबक सिखाना है ना, इन्हें सबक सिखाना है, तुम ये करोगे तो हम ये करेंगे।
हम्म हम्म
सुमित जी, आंदोलन करने और सरकार चलाने में बहुत अंतर है।
आंदोलन चला लिए अन्ना जी की बदौलत, उनके कंधे पर बंदूक रख के आंदोलन आपने चला लिया, लेकिन अब आप फिर से आंदोलन खड़े कर ना तो अब आप आंदोलन चला सकते हैं, क्योंकि आपने जनता को, यही मैं बार बार कह रहा हूं, आपने अपने को नहीं ठगा है, आपने देश की जनता के विश्वास को आपने ठगा है।
हम्म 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 चलिए ठीक है,
आपको जो इतनी सीटें मिली थी वो विश्वास करके जनता ने दी थी, और आप क्या समझ रहे हैं कि आप जो कहते हैं वही, आपने जो जो कहा, आपने एक काम नहीं किया।
ठीक है जी, ठीक है जे आर साहब, ठीक,
अगर एक काम आप नहीं, आप जो आपने पहले दिन से नहीं, एक एक आपने कहा ना हम वीआईपी गाड़ी पे चलेंगे, ना किसी से समर्थन लेंगे, ना हम समर्थन हम देंगे।
उनचास दिन में सारे काम हुए हो, सारे काम जो जो एक एक जो पॉइंट बोला था, हमने अपने घोषणा पत्र में जो भी वादे किए उनचास दिन में उन सभी वादों पर अमल किया गया।
आपने एक ना बंगला लेंगे, ना कोठी लेंगे, ना बड़ी गाड़ी
हम्म
ना लिए, ना लिए।
लेंगे, सारे आपके मंत्री चार ही दिन में उनका सारा भूत उतर गया और अब पता नहीं चल रहा वो कहाँ चले गए हैं, किस बिल में घुस गए हैं।
हम्म चलिए चलिए ठीक है, ठीक है। जे आर साहब, एक सवाल जो यहां महत्वपूर्ण करता है, लगातार आम आदमी पार्टी जो ये दावा कर रही है कि BJP को उपराज्यपाल नजीब जंग आमंत्रित कर सकते हैं, दरअसल ये सवाल उपराज्यपाल नजीब जंग के लिए बनता है।
इसलिए जनता आपके हकीकत को समझ गया है।
इतने वक्त के दौरान अब तक उपराज्यपाल क्या कर रहे हैं और ऐसा कौन सा गणित वो बिठाना चाहते हैं जो अब तक इतना वेट किया गया है, और साथ ही साथ अगर आगे आमंत्रित किया जाता है एक बार फिर से तो उनके जहन में क्या चल रहा है, कौन सा गणित फिट करना चाहते हैं?
देखिए,
हम्म
वो एक एजुकेशनिस्ट हैं, इस आ, नाते मेरा बहुत आदर है जंग साहब का, लेकिन वो जो पिछले एक हफ्ते से कर रहे हैं उस पर मुझे उनके इंटीग्रिटी पे डाउट है।
हम्म हम्म हम्म
I repeat the word integrity पे डाउट है मुझे, क्योंकि वो कोई पॉलिटिकल आदमी करता तो मुझे वो ठेस नहीं पहुंचती जो जंग साहब कर रहे हैं। And I with a person, जिस जितना मैं जंग साहब को जानता हूं, जिस इंटीग्रिटी को मैं उनका मानता था, उस पर मुझे आज सवाल निशान खड़ा करना पड़ता है कि आप जो बत्तीस एमएलए रख के मिनिस्ट्री नहीं बना पाए, चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए नहीं तैयार हुए, उनको आज उनतीस हैं और उनको आप बुलाने को तैयार हैं, फॉर what?
हम्म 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 हम्म
एक दूसरा, इलेक्शन अगर हो ही जाए तो कौन सा महंगाई नहीं है कि दूसरा महंगाई बढ़ जाएगा।
हम्म
दो, तीसरा, मैं बार बार उस पॉइंट को रेस करना चाहूंगा कि क्या भाजपा इस बार पूर्वांचलियों को हर बार की तरह अंगूठा नहीं दिखा के चीफ मिनिस्टर का पद पूर्वांचलियों को देगा?
चलिए ठीक है दिनेश, ठीक है दिनेश जी, हाँ हाँ हाँ
दो चीजें, एक तो हम ये कह रहे हैं जिसकी बात कर रहे हैं कि अभी जंग साहब ने ऐसा कुछ किया नहीं, एक राज्यपाल का पद है, उपराज्यपाल जी का संवैधानिक पद है, कई चीजों पर विचार विमर्श करना पड़ता है और राज्यपाल होने के नाते उनको देखना होता है क्या कोई संभावना बची है, क्या सरकार बन जाती है।
जी, हम्म
आप ऐसे किसी को आमंत्रित एक बैग नहीं कर सकते हैं ना, आप विचार विमर्श करते हैं, राय मशविरा करते हैं।
नहीं दिनेश जी, वो वो संभावना वो संभावना क्या सिर्फ दिल्ली के
दिनेश जी अगर आप अलाउ करें तो मैं
और दूसरी चीज आप जो कह रहे हैं,
नहीं नहीं वो जो संभावना है वो दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग को ही और BJP के वरिष्ठ नेताओं को ही समझ में आ रही है,
नहीं, छह छह महीने बाद क्यों?
नहीं भाजपा के नेताओं को नहीं समझ, आज तो
ना मीडिया जर्नलिस्ट को समझ में आ रही है, ना वरिष्ठ पत्रकारों को, और ना ही बाकी पार्टियों को।
नहीं नहीं देखिए दो चीजें हैं, हम इसमें कहां कह रहे हैं, हम तो आज कह रहे हैं कि आज चुनाव हो जाए, हम लोग कहीं कह रहे हैं क्या कहीं भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता में कोई उतावलापन आपको दिख रहा हो कि डेली राष्ट्रपति से मिल रहे हैं, डेली राज्यपाल से मिल रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म हम्म
आज भी गृह मंत्री ने कहा है,
हाँ, क्योंकि
हाँ
आप गृह मंत्री की बात को सही मानेंगे?
हाँ हाँ
आज गृह मंत्री ने कहा कि हम हॉर्स ट्रेडिंग करके जो है सरकार बना नहीं बनाएंगे, उन्होंने कहा है, देश का गृह मंत्री कह रहा है और बार बार बात कर रहे हैं शरण जी, क्या पूर्वांचल, अरे गृह मंत्री जी पूर्वांचल के ही हैं और मोदी जी जिसकी गुजरात की बात कर रहे हैं ना, वो बनारस से सांसद हैं।
हाँ हम्म ठीक हम्म लेकिन उन्होंने यह भी कहा है, नहीं नहीं, उन्होंने यह भी कहा है अगर नहीं, अगर दिनेश जी, उन्होंने यह भी कहा है, उन्होंने यह भी कहा है कि अगर अगर हमें न्योता मिला तो हम सरकार बनाएंगे।
अजीब बात आप कर रहे हैं जी। नहीं, सरकार ने अगर हमको आमंत्रण मिलता है तो निश्चित तौर पर हम उस पर विचार विमर्श करेंगे।
हाँ। नहीं, वही सवाल है, वही घूम फिर कर सवाल है, वो वो वो, वो जी हाँ हाँ नहीं, जो दो तीन विकल्प हम्म
हमारे पास आए तो आमंत्रण, आप कह रहे हैं कि नहीं, अजीब बात नहीं। एक मिनट सु, सुमित जी, आपको नहीं, आपको हम कह रहे हैं, आपको किसी, हमें नहीं कह रहे किसी बड़ी जॉब के लिए ऑफर आए, अभी मैं ऐसे आपसे कह दूं, आप भी तो यही कहेंगे भैया आने दीजिए फिर मैं विचार करूंगा, क्योंकि जहां हूं इसको भी छोड़ दूं।
हाँ नहीं,
सुमित जी, इस तरह के सवाल नहीं होते हैं।
जल्दबाजी है ही नहीं, कोई कोई जल्दबाजी है ही नहीं।
लेकिन मैं ये कहता हूं, हम लोग राजनीतिक क्षेत्र के कार्य करता है, हम लोग राज राजनीति कर रहे हैं।
दिल्ली की जनता परेशानी नहीं है। मोदी जी ने महंगाई कम कर दी है,
कोई भी सुमित जी, कोई इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग कॉलेज का लड़का जो पढ़ता है तो इंजीनियर बनने के लिए करता है, मेडिकल कॉलेज का लड़का पढ़ता है तो डॉक्टर बनना।
नहीं विचार नहीं, सुनिए सुनिए दिनेश, हाँ नहीं, जॉब की जॉब का मसला अलग है, क्वालिफिकेशन अगर उसकी होगी तो मैं जरूर विचार करूंगा।
अगर हम राजनीतिक क्षेत्र के कार्य करता है तो निश्चित तौर पर हम चाहते हैं विधायक बने, सांसद बने और सरकार बनाए।
दिनेश जी, दिनेश जी, दिनेश जी, अगर आदमी उसके लिए क्वालिफाइड है, अगर मैं क्वालिफाइड हूं तो मैं जरूर उसके बारे में विचार करूंगा। क्वालिफिकेशन नहीं है, हम कैसे विचार कर सकते हैं?
नहीं, दो चीजें सुमित जी आती है जी, नो सुमित जी, सुमित जी सोच दसवीं क्लास से रख, लेकिन देखिए आपके सामने किसी इंटरव्यू को आप आमंत्रित किया, उसी में से अगर सिलेक्शन करना है, आपके सामने तीन छात्र खड़े हैं, Congress, आप और भाजपा, तो आप उसमें देखेंगे कौन सा योग है, मतलब किसके पास आंकड़ा ज्यादा है, यही तो आप देखेंगे।
दसवीं क्लास का बच्चा इंजीनियरिंग के बारे में सोचेगा तो कैसा लगेगा? हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अजीब बात कर रहे हैं, मैं कहां कह रहा हूं, मैं कभी कहा क्या कि आप इनको छोड़, जब जरूरत पड़ी तो आप, आप पार्टी को बुलाया राज्यपाल जी ने, भाजपा की कहीं कोई आपत्ति रही हो तो बता दीजिए।
ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक, हाँ हाँ, नहीं,
अजीब बात करें, आज हम कह रहे हैं कि राज्यपाल ने किसी को आमंत्रित भी नहीं किया और Congress के आपके साथियों के पेट में दर्द शुरू हो गया,
चलिए ठीक है, नहीं वो विकल्प विकल्प जो बोला जा रहा है ना
क्योंकि दर्द दर्द तो
लोटा लेके
वो नहीं, ठीक है।
लाजमी है,
चिराग,
दौड़ रहे हैं, कभी
क्योंकि
चिराग विकल्प
राज्यपाल के यहाँ, कभी राज्यपाल के यहाँ।
दिल्ली की जनता
अरे आप
BJP
परेशान है,
धैर्य रखिए,
की तरफ से विकल्प खोले
BJP को दिल्ली की जनता
आप धैर्य
रखे गए हैं,
परेशान दिखती
रखिए,
ठीक है।
नहीं है।
चिराग,
नहीं एकदम दिखती है
पहले पंद्रह सालों से इन Congress
BJP बार बार,
नहीं, सिर्फ आप सिर्फ शर्ट लगा,
BJP वालों को नहीं दिखी, तो आज क्या दिखेगी?
ठीक है चिराग,
सुनिए चिराग
क्योंकि दिल सौ दिन में
बार बार
जी, सिर्फ
महंगाई कम कर दी है,
BJP की तरफ से कहा गया
टोपी लगा
बेईमानों
है कि
लेने से,
को भगा दिया है,
विकल्प खुले हुए हैं,
सिर्फ टोपी लगा लेने से और शर्ट बाहर निकाल लेने से आम
भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी जेल के
ठीक है।
आदमी पार्टी आम आम नहीं हो जाता है,
अंदर है। सौ दिन में मोदी जी ने ये सब कर दिया है।
चिराग, BJP अपने विकल्प खुले रख रही है, इसमें अलग क्या है?
सभी लोग आम आदमी हैं।
आप लोगों ने भी दिसंबर में यही किया था, फिर आप लोगों को परेशानी किस बात की है?
दिल्ली की जनता परेशान है, पर सबसे बड़ी परेशानी है दिल्ली की जनता परेशान है।
अरे जब उनचास दिन की सरकार पूरी करके जा रहे थे तब नहीं सोचा था जनता के बारे में। अब दिल्ली की जनता परेशान है, अब परेशानी नजर आ रही है।
उसी जनता के लिए तो उसी जनता के लिए तो उनचास दिन में सरकार
Sumit, can I reply please?
जी जयार्दन साहब।
छोड़ना पड़ा था, उसी दिन जनता के लिए तो।
Sumit, फरवरी में रिजाइन किया था जहां तक मुझे याद है केजरीवाल जी ने।
हम्म हम्म जी।
सितंबर तक क्यों वेट किया गया? क्या फिगर्स बदल गए? क्या सीन बदल गया? क्या हुआ है ऐसा कि आज जंग साहब को याद आ रहा है कि यहाँ सरकार होना चाहिए सितंबर में जाके, वो भी एक। दूसरा, केवल इसलिए हो रहा है, और आज के आपके स्टूडियो से मैं बोल के जा रहा हूं, आप देख लीजिएगा, BJP दिल्ली में सरकार बनाएगी।
हम्म हम्म
जगदीश मुखी पंजाबी वोट बैंक के एक फेस होंगे और उनको चीफ मिनिस्टर बनाया जाएगा, ये
हम्म जी दिनेश जी।
और दूसरे एक चीज मैं सुमित जी जाते जाते
आप देख लीजिए।
हाँ
जी।
दो चीजें मैं कह रहा हूं कि इसमें कौन सरकार बनाएगा कौन सरकार नहीं बनाएगा, ये तो अगर किसी के सामने आएगा सरकार बनी।
हम्म हम्म
और जो चीज हमारे शरण साहब कह रहे हैं कि जिस समय फरवरी में उन्होंने रिजाइन किया था किसी को नहीं पता था, Congress वाले तो सीना ठोक रहे थे और आम आदमी पार्टी के भी केजरीवाल कह रहे थे कि हमारी सरकार बनेगी।
हम्म हम्म
उस समय अगर राज्यपाल ने फैसला नहीं लिया तो आप राज्यपाल के ऊपर सवाल खड़ा कर रहे हैं, एक
चलिए ठीक है, लास्ट लास्ट सवाल चिराग,
क्यों क्यों नहीं,
संवैधानिक पद पर बने नहीं राज
ठीक है, ठीक है,
क्यों नहीं?
और और राज और सुनिए, और वो राज्यपाल शरण जी शरण जी और वो राज्यपाल जो Congress के द्वारा नियुक्त राज्यपाल थे,
हम पद आपने छोड़ा कहाँ? आपने तो हर जगह राजनीतिक चैनल को बैठा दिया है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी के लोग अगर बदल देते तो हमको लगता है कि शरण जी हो सकता है उनकी शरण में चले गए होते, लेकिन वही राज्यपाल हैं जो Congress ने बनाया था
चलिए
कई
नजीब जंग ने, समझ रहे
ठीक है,
प्रदेशों में बदल
हैं?
चलिए ठीक है,
आज
दिए, दिल्ली में बदल देंगे,
बहुत बिल्कुल
आपको तकलीफ हो रही, भारतीय
नहीं नहीं,
सवाल, लेकिन फिर भी वही है,
भाजपा वाले दिल्ली में
जनता पार्टी से ही नहीं
सवाल वही
कोई नहीं
बना
है कि BJP
बदल देंगे, इन पे क्या क्या
क्यों शरण जी?
सरकार बनाएगी या नहीं बनाएगी, दिल्ली की जो जनता है वो आम चुनाव में यानी कि दिल्ली के विधानसभा चुनाव में जाएगी या
दिक्कत है इनको?
सुमित जी, अगर चुनाव में जाएगी तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी चुनाव के बाद, निश्चित समय
नहीं जाएगी?
कतई नहीं बनेगी,
ठीक है,
बहुमत की,
कतई
अगर चुनाव में
चलिए
नहीं बनेगी।
निश्चित
चलिए ठीक है,
जाएगी तो आम आदमी
आप जानिए
बहुत बहुत शुक्रिया,
पार्टी की सरकार बनेगी,
हंड्रेड परसेंट।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए।
भ्रष्टाचारियों की पार्टी।
लेकिन दिल्ली में सरकार बनेगी तो किसकी बनेगी और वो कौन सा फॉर्मूला BJP की तरफ से सुझाया जाएगा, और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी क्या अपने अस्तित्व की अब लड़ाई दोबारा फिर से लड़ेगी, सवाल यह है। लेकिन सुदर्शन न्यूज का आज का सवाल क्या है वो आपको बताते हैं। क्या दिल्ली में सरकार बनाने के लिए BJP को न्योता मिलना चाहिए?
आप अपने जवाब हाँ या ना में भेज सकते हैं। जवाब के लिए आप एसएमएस कर सकते हैं। एसएमएस करने के लिए अपने मैसेज बॉक्स में जाएं, एस यू डी लिखें, फिर स्पेस दें, फिर अगर आपका जवाब हाँ है तो यस लिखें और अगर ना है तो नो लिखें। इस मैसेज को आप शून्य आठ सात पांच शून्य शून्य चार सात आठ पांच पांच पर भेज दें। आप अपने जवाब हमारी website www.sudarshannews.com पर जाकर भी दे सकते हैं। सवाल का जवाब अगले दिन रात 9 बजे के शो में दिखाया जाएगा।
तो BJP सरकार बनाएगी या नहीं, आम आदमी पार्टी इसके लिए क्या कुछ करेगी, ये देखना दिलचस्प होगा। इसके साथ हमारे साथ पेश इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए सुदर्शन न्यूज। जय हिंद।